Welcome to Splendid Mom. Subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.
Hello mommies, welcome to Splendid Moms. LKG या पीपी टू में बच्चों को इंग्लिश में सेंटेंस फॉर्मेशन सिखाया जाता है this that these those को यूज करते हुए। ये सारे साइट वर्ड्स होते हैं जिनकी स्पेलिंग्स हमें बच्चे को याद दिलानी होगी। This that these those कैसे यूज करना है, सेंटेंस कैसे फॉर्म करना है, वर्कशीट से हम बच्चे को सिखा सकते हैं, बट बेटर रहेगा अगर आप रियल टाइम एग्जाम्पल्स उन्हें देती रहें। जैसे कि घर पर या बाहर जब आप बच्चों के साथ हो, आप बच्चों से ये वर्ड्स यूज करते रहिए। जैसे कि गिव मी this book, एक बुक जो आपके नजदीक रखी हुई है, आप पूछ सकती हैं गिव मी this book. अगर एक ग्लास बहुत दूर पड़ा हुआ है तो आप कहेंगी गिव मी that glass. इसी तरह से दीज होता है प्लूरल फॉर्म this का और दोज होता है प्लूरल फॉर्म that का। यानी कि अगर एक से ज्यादा बुक है तो हम कहेंगे give me these books, books plural, give me these books. इसी तरह से एक से ज्यादा ग्लास है तो हम कहेंगे give me those glasses, give me those glasses. या फिर पिक अप these toys, एक से ज्यादा टॉय है यहाँ पर नीचे तो हम कहेंगे पिक अप these toys. या फिर pick up those socks, pick up those socks. अगर एक सॉक्स है तो हम कहेंगे पिक अप that sock. इसी तरह से अगर एक टॉय है तो हम कहेंगे पिक अप this toy. इस तरह से। इसके अलावा एक और चीज आपको याद रखनी है कि दिस और दैट के साथ हमेशा I S is जाता है और दीज और दोज के साथ ए आर ई आर जाता है। यानी सेंटेंस जब हम लिखेंगे, हम लिखेंगे this is, that is, दो, these are, those are, इस तरह से। और सेंटेंस फॉर्मेशन इन वर्ड्स को यूज करते हुए बच्चे को सिखाना इसीलिए भी जरूरी है कि बच्चों को इंग्लिश बात करने में इससे आसानी होगी। आइए देखते हैं worksheets related to this, that, these, those. जैसे मैंने कहा दिस की स्पेलिंग हमें बच्चे को याद दिलानी होगी, सो इन ब्लैंक्स में बच्चे को दिस लिखना होगा ताकि उसे स्पेलिंग याद हो। और सेंटेंस फॉर्मेशन के लिए हम दो एग्जाम्पल्स यहाँ पे उनको समझाएंगे। एक आइसक्रीम आपके पास पड़ी है तो हम कहेंगे this is an ice cream. जैसे मैंने कहा इज हमेशा दिस के साथ आता है, इसलिए this is. एक और बात, क्योंकि ये सिंगुलर नाउन है उसके साथ आर्टिकल भी आएगा N, A N, N. I यहाँ पे वॉवल है इसलिए मैंने एन लिखा है। यहाँ पे कप वॉवल नहीं है, कॉन्सोनेंट है, मैंने ए लिखा है, इसलिए ये है this is a cup, this is an ice cream, this is a cup. इसी तरह से यहाँ पे कैंडी है तो बच्चों को लिखना होगा T H I S this, this is a candy, this is a box, this is a cup. इस तरह से लिखने से बच्चों की प्रैक्टिस भी होगी और वो दिस की स्पेलिंग भी सीखेंगे। उसी तरह दूसरी वर्कशीट है विथ रिस्पेक्ट टू that.
दैट यहाँ पे उनको लिखना होगा इन ब्लैंक्स में। यहाँ पे मैंने ड्राइंग बनाई है सेंटेंस से थोड़ी दूर पर, यानी जो भी चीज आप देख रहे हैं वो आपसे थोड़ी दूर पर है। इसको हम इस एरो से इंडिकेट करेंगे। So that is a car, that is an umbrella, a car, an umbrella. इसी तरह से that is a fan, that is a bat, that is a pot. इसके बाद जब बच्चा दिस और दैट का यूसेज समझ जाए, स्पेलिंग वो सीख ले, आप एक मिक्स्ड वर्कशीट दीजिए जहां पे दिस और दैट दोनों रिलेटेड ब्लैंक्स हम देंगे और बच्चे को डिसाइड करना होगा कि ब्लैंक में दिस आना है या दैट उन्हें लिखना है। तो पिक्चर देख के वो डिसाइड करेंगे। पिक्चर यहाँ पे सेंटेंस की बहुत करीब ड्रॉ की है मैंने। यहाँ पे एक टेडी बेयर बना है तो हम कहेंगे this is a teddy bear. इसी तरह से एक कैप है जो बहुत दूर है तो हम कहेंगे that is a cap. So blank में आएगा that, that, इस तरह से। इसी तरह से एक फिश है जो आप बहुत दूर से देख रहे हैं तो आप कहेंगे that is a fish. This is a kite, that is a cloud, that is a butterfly, this is a fan. इस तरह से आप मिक्स्ड वर्कशीट दीजिए जहां पे दिस और दैट दोनों की प्रैक्टिस उनको हो जाएगी और वो दिस और दैट का फर्क भी समझेंगे और सेंटेंस फॉर्मेशन भी सीखेंगे और बोलना भी सीखेंगे। इसके बाद बच्चों को क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी होता है this and that सिखाना। What is this, this is a pen, ये क्वेश्चन है और उसका आंसर ये है। आंसर बच्चे ड्राइंग को देखकर लिखेंगे। What is this, this is a pen. इसी तरह से what is this, this is a tap. इसी तरह से what is this, this is an ant. Notice करिए यहाँ पे दिस के साथ हमेशा इज आता है और depending on noun either a और एन बच्चे को डिसाइड करना होगा। सो ए और एन जो आर्टिकल है इनका कॉन्सेप्ट भी आप बच्चों को समझाइए। वावल्स एंड कॉन्सोनेंट्स की नॉलेज भी उन्हें होनी चाहिए इस सेंटेंस को फॉर्म करने के लिए। इसी तरह से that related questions, what is that, that is a cup. What is that, that is a car. What is that, that is a star. इस तरह से जब this that बच्चा समझ जाए, क्वेश्चन भी आंसर करने लगे, हम प्लूरल फॉर्म की तरफ बढ़ेंगे, these and those. जैसे मैंने कहा दीज होता है प्लूरल फॉर्म ऑफ this, यानी आपके पास एक से ज्यादा आइसक्रीम है नजदीक पे तो आप कहेंगे these, these are ice creams, और आर हमेशा दीज के साथ आता है और क्योंकि ये प्लूरल नाउन है, प्लूरल नाउन के साथ ए एन आर्टिकल्स कुछ नहीं लिखा जाता, सो ये सिंपल से आइसक्रीम्स आपको यहाँ लिखना होगा। These are ice creams, a और एन नहीं ऐड करना है। These are ice creams, these are cups, These are candies. इस तरह से बच्चे को प्रैक्टिस करवाइए। These are boxes, these are pots, इस तरह से। उसके बाद those related sentences, यहाँ पे कुछ कार्स बहुत दूर है जिन्हें आप देख रही हैं, तो आप कहेंगी those are cars, those are balls. Are हमेशा these and those के साथ आता है, so those are balls, plural form. Those are fans, those are bats, those are keys. So इस तरह से बच्चे दोज की स्पेलिंग भी सीखेंगे। इन सारी वर्कशीट के बाद फिर भी अगर बच्चे को कंफ्यूजन है this, that, these, those में, तो आप इस तरह से एक ही जगह चार सेंटेंसेस को लिख के उनको एक्सप्लेन करिए। मैंने यहाँ पे एप्पल का एग्जाम्पल लिया है। एक एप्पल जो आपके नजदीक पड़ा हुआ है तो आप कहेंगे this is an Apple. वही एप्पल थोड़ा दूर है तो आप कहेंगे that is an Apple. इसी तरह से अगर एक से ज्यादा एप्पल है तो हम कहेंगे these are apples जो आपके करीब है। एक बास्केट ऑफ एप्पल है जो बहुत दूर है तो आप कहेंगे those are apples. इस तरह से एक ही फ्रूट या एक ही थिंग का एग्जाम्पल आप लेके बच्चे को एक्सप्लेन करिए। फ्लावर का एग्जाम्पल आप देख सकती हैं, this is a flower, that is a flower, these are flowers, plural, these are flowers. इसी तरह those are flowers. सो इस तरह से आप एक्सप्लेन करिए बच्चे को ताकि उन्हें अच्छी तरह से याद रहे। और जैसे मैंने कहा सेंटेंस फॉर्मेशंस बच्चे को सिखाया जाता है using this, that, these, those. So questions इस तरह के होते हैं, is this, are this, इस तरह से। यानी एक पिक्चर दी जाती है और बच्चे को येस और नो में आंसर लिखना होता है, बट येस और नो सिंगल वर्ड में नहीं, पूरा सेंटेंस उनको लिखना होता है। ये भी उनके सिलेबस में होता है, यूकेजी के सिलेबस में। Is this a bat, picture देख के वो डिसाइड करेंगे yes this is a bat, और यस के बाद हमेशा कॉमा आता है। So yes this is a bat, this is a bat, ये उनको हमने ऑलरेडी सिखा दिया है लिखना, उनको बस यस और नो यहाँ पे ऐड करना है। उसी तरह से is this a car, no this is not a car, this is a cup. So yes और नो रिलेटेड क्वेश्चंस भी आप दे सकती हैं। कुछ और क्वेश्चंस यहाँ पे हैं। Are those apples, are those apples, no comma those are not apples, those are balls. इस तरह से। Is that a star, yes that is a star. Are these caps, no these are not caps, these are pots. इसी तरह से is this a moon, No, this is not a moon, this is a sun. इस तरह से आप येस और नो क्वेश्चंस भी उन्हें देख सकती हैं। और जैसे मैंने इनिशियली कहा, instead of practicing on worksheets, अगर आप रियल टाइम एग्जाम्पल्स उनको देती रहेंगी तो वो ज्यादा बेहतर रहेगा उनको समझने के लिए। और इस तरह से बच्चे सेंटेंस फॉर्म करना सीखेंगे, बोलना सीखेंगे, जिससे उनकी इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स भी इंप्रूव होगी। सो मॉमीज, ये थी worksheets related to this, that, these, those. I hope ये सारी वर्कशीट्स आपको हेल्पफुल लगे। आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Happy parenting from Splendid Moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video. Subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.